नमस्ते दोस्तों, Parul Bhanushali की रेसिपी में आपका स्वागत है।
पानी पूरी या फिर गोलगप्पे सभी को बेहद पसंद होते हैं। भाई मुझे तो बेहद ही पसंद है, पर आज हम वही पानी पूरी के फ्लेवर वाला चटपटा, टेस्टी, हेल्दी और जैसे कि कह सके कि हम वजन कम करने में भी फायदा हो, जिसे खाने से हमें हीमोग्लोबिन की कमी भी दूर हो, ऐसा नाश्ता बनाएंगे और वो भी बिना प्याज लहसुन बिना तेल में तले और सिर्फ पाँच मिनट में बन जाए ऐसा हेल्दी नाश्ता, और वो भी पानी पूरी के फ्लेवर में। भाई पानी पूरी खा तो ली, पर अब उसका गर्मा गर्म टेस्टी नाश्ता भी आपको मिल जाएगा तो और भी मज़े आ जाएंगे दोस्तों। सारे टिप्स और ट्रिक के लिए वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा। बहुत ही अलग तरीके का ये नाश्ता है और आज हम एक ही बैटर में से दो तरह के नाश्ते बनाएंगे और इसे आप बच्चों को टिफिन बॉक्स में भी दे सकते हो और जो डाइट फॉलो करते हैं ना वो भी इसे खा सकते हैं। ना दही की ज़रूरत है और ना कोई सोडा की ज़रूरत है और ना इसमें हमने बेसन लिया। बहुत सारी हरी सब्जियां हमने यहाँ पर एक बड़ी सी बंच पालक ले ली है। पालक एकदम साफ करके हमने ले ली है और वैसे ही हमने एक बड़ा सा बंच हरा धनिया तीखेपन के लिए, चार से पांच हरी मिर्च और यहाँ पर एक कटोरी भर के पुदीना के पत्ते, मिंट लीव्स। भाई पानी पूरी का फ्लेवर चाहिए हमें तो मिंट लीव्स तो चाहिए ना। इन सब सामग्री को हम अच्छे से धो लेंगे और इसे एकदम ड्राई करके हम बिना पानी डाले पीस लेंगे। ज़रूरत पड़े तो हम थोड़ा सा इस पानी का इस्तेमाल करेंगे और आधा इंच अदरक का टुकड़ा भी इसके साथ हम पीसते वक्त ले लेंगे। हरे धनिए की डंडी यहाँ है ना, वो भी हम ले लेंगे ताकि वो भी हमारी वेस्ट नहीं होगी। और हरे धनिए की डंडियों में बहुत ही अच्छी मात्रा में उसका जूस मिलता है। तो देखते इसकी टेस्टी रेसिपी। यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है जिसे हम रवा भी कहते हैं। तो बस वही नाप से हम यहाँ पर हमारी ये प्यूरी बना लेंगे। तो ये सारी जो सामग्री है ना उसकी मैंने एक प्यूरी बना ली है। इसमें ज़रूरत पड़ी तो मैंने सिर्फ दो तीन चम्मच ही पानी का इस्तेमाल किया, तो एकदम गाढ़ी गाढ़ी इसकी हमें पेस्ट मिल गई है। तो देखिए एकदम गाढ़ी गाढ़ी चटनी की तरह ये प्यूरी हमारी तैयार है और इसमें से एकदम पानी पूरी वाला फ्लेवर होता है ना, ऐसी ही खुशबू आ रही है दोस्तों। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये सामग्री पूरी ड्राई लग रही है तो जो मिक्सर में हमने ये सारी सामग्री को पीसा था ना, उसी में हम पानी डालकर एक कटोरी पानी इसमें ऐड कर देंगे। हम यहाँ पर दही या छाछ का इस्तेमाल करेंगे ना तो इसका कलर जो है पूरा लाइट हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर छाछ और दही का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। इसे अच्छे से मिक्स करके हम सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे और देखिए ये मिश्रण एकदम परफेक्ट तैयार है।
यहाँ पर एक थाली में हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और एक बाजू मैंने कढ़ाई में पानी भी गर्म करने के लिए रख दिया है। ख्याल रखिए कि पानी उतना ही ले कि हमारी थाली में ना चला जाए। आप कभी भी ढोकला बनाते हो ना तो उसके लिए पानी पहले से गर्म कर लीजिए ताकि वो एकदम अच्छे से स्टीम हो सके। और ये मिश्रण को हम दो हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। हमें एक ही बैटर में से दो हेल्दी नाश्ता जो बनाने हैं। देखिए, एक में से मैंने थोड़ा सा मिश्रण अलग निकाल लिया और यहाँ पर मैंने ले लिया है आधा चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट। हमने यहाँ पर खट्टे के लिए कुछ नहीं लिया था तो मैंने यहाँ पर ले लिया डेढ़ चम्मच के जितना नींबू का रस, ताकि इसमें अच्छा सा एक टैंगीपन भी हमें मिल जाएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक भी डाल दिया था और थोड़ा सा मैंने काला नमक भी डाल दिया था दोस्तों, वो दिखाना मैं भूल गई हूँ, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। और यहाँ पर हमारी ये कढ़ाई भी गर्म है तो यहाँ ये मिश्रण जाएगा ये थाली के अंदर। देखिए एकदम प्यारा प्यारा हरा कलर और जैसे कह सके ना हीमोग्लोबिन का खजाना, और साथ में पानी पूरी का फ्लेवर तो हमें मिल रहा है फ्री में। और इसे अच्छे से फैला देंगे, थोड़ा सा अच्छा दिख जाए और एकदम जैसे कहे ना हम तीखा और चटपटा टेस्ट चाहिए, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है ऊपर से जो लाल मिर्च होती है ना उसके बारीक बारीक टुकड़े करके मैंने लिया है। यहाँ पर हमने हरी मिर्च और अदरक तो ले ही लिए, ये बिल्कुल ऑप्शनल है दोस्तों, पर इससे इसका लुक भी अच्छा आएगा और बीच बीच में है ना जो ये लाल मिर्च के बाइट्स आएंगे ना बहुत अच्छे लगेंगे। यहाँ पर आप चिली फ्लेक्स का भी यूज़ कर सकते हो। आप अगर ज़्यादा मिश्रण लेते हो तो इसे स्टीम करने के लिए ज़्यादा वक्त लगेगा। और देखिए मैंने इसे ढक कर कुछ तीन से चार मिनट तक स्टीम किया था, क्योंकि मैंने बहुत ही कम मिश्रण लिया है तो इसे स्टीम होने के लिए ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। देखिए दोस्तों एकदम अच्छे से ये नाश्ता पक चुका है, इसका कलर से ही हमें पता चल जाएगा। और बाफ तो देखिए कैसे निकल रही है। और मैंने इस तरह से एक चम्मच से भी चेक किया और हाथ से भी चेक कर लिया है, तो ये नाश्ता हमारा तैयार है और एकदम टेस्टी। मुझे तो लगता है इसके साथ चटनी या केचप की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारे फ्लेवर्स हमने इसके अंदर ही ऐड कर दिए हैं। और यहाँ पर ये जो दूसरा हमने बैच निकाल के रखा है ना, उसके अंदर मैंने one four teaspoon Eno fruit salt लिया है, एक चम्मच से कम थोड़ा इतना नींबू का रस, और इसे अच्छे से हम पहले मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है ताकि इसमें अच्छे से बबल्स आ जाएंगे।
और जो कढ़ाई में हमने नाश्ता को पहले स्टीम किया था ना, वही कढ़ाई और वही स्टैंड लिया है। सिर्फ हमने यहाँ पर इसे थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर दिया और जो रिंग है ना उसे भी हमने थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर दिया है। यहाँ पर एक चम्मच के जितने मैंने तिल ले लिए हैं और वही लाल मिर्च मैंने यहाँ पर इसके ऊपर फैला दिए। और जो ये हमारा बैटर है ना, इसे हम इस रिंग में इस तरह से अरेंज कर देंगे। आप रिंग के बदले में डायरेक्ट ऐसे कढ़ाई में भी ये नाश्ता फैला सकते हो। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को एकदम धीमा रखेंगे और धीमी आंच पर इसे पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे। देखिए पाँच से छः मिनट के बाद ये नाश्ता भी हमारा तैयार है। और यहाँ पर ये नाश्ते ने तेल भी बिल्कुल नहीं लिया है। पहले जो हमने ये नाश्ता पकाया था उसके हम इस तरह से ढोकला के तरह पीस कट कर लेंगे और एकदम परफेक्ट ये नाश्ता तैयार है। और इसे भी हम रिंग में से आराम से अलग कर देंगे इस तरह से चप्पू की मदद से। ये नाश्ता जैसे हमने नीचे पकाया ना, जहाँ पर तिल है वहाँ पर एकदम क्रिस्पी मिलेगा आपको और अंदर से एकदम सॉफ्ट और तिल का एकदम क्रंचीपन भी मिलेगा। आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करिएगा। और जिन्हें भी वेट लॉस करना हो या फिर हेल्दी टेस्टी खाना खाना हो उसके लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है। तो मैं पारुल जल्दी से मिलूंगी और ऐसी हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। देखिए दोनों तरह के नाश्ते हमारे तैयार है। तो देर किस बात की है, आप भी बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिए।